Sanatana Dharma को लेकर के जिस तरीके से जो indiaalliance के घटक दल हैं उसके जो बयान सामने आ रहे हैं, bjp उस पर लेकर हमलावर है। bjp ये कह रही है कि आखिर प्रमुख पार्टियों की तरफ से उसकी भर्त्सना क्यों नहीं की जा रही है, क्योंकि नेता तो ये भी कह रहे हैं DMK के कि ये indiaalliance का ही एजेंडा, इस तरीके की भी बयान सामने आ रहा है। हमारे साथ मौजूद है kc tyagi साहब। सर, क्या ये indiaalliance का एजेंडा है क्या?
हम पहले भी कई बार स्पष्ट कर चुके हैं, फिर पुनः स्पष्ट करना चाहते हैं कि Sanatana Dharma भारत का पुराना धर्म है। मैं स्वयं सनातनी हूँ और जो DMK के नेता ने बयान दिया है मैं उसकी निंदा करता हूँ। उसका india के कार्यक्रमों से, विचारों से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। यद्यपि वे भी अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र हैं, हम भी अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन इसका india के कार्यक्रमों से, घोषणा पत्र से कोई वास्ता नहीं।
लेकिन सर, लगातार इस तरीके के बयान सामने आना तो bjp को तो ये मौका मिल रहा है। वो ये कह रहे हैं कि देखिए ये उसी घटक दल है जो indiaalliance जो बनाया गया उसी का हिस्सा है, और जो बड़े नेताओं की तरफ से खुल करके, हालांकि आप लगातार ये कह रहे हैं, लेकिन bjp का ये कहना है कि खुले मंच से इसकी भर्त्सना नहीं की जा रही है, खंडन नहीं किया जा रहा।
एनडीए के दो दर्जन घटक यूनिफॉर्म सिविल कोड पर bjp का विरोध कर चुके हैं। एनडीए के तीस से ज़्यादा घटक दल जातिगत जनगणना की मांग, मांग, मांग कर चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी भी अपना रुख स्पष्ट करे कि उनके सहयोगी घटक दलों से उनकी राय भिन्न क्यों।
लेकिन सर, आपको नहीं लगता है कि Sanatana Dharma का जिस तरीके से बयान आ रहे हैं ये आगामी चुनावों में एक बड़ा मुद्दा, क्योंकि लगातार हमलावर हैं bjp के तमाम नेता।
उनके हमलावर होने से हमारी रणनीति पर कोई फर्क नहीं पड़ता। हम स्पष्ट कर चुके हैं, जिन क्षेत्रों में, जिन इलाकों में हम रहते हैं, काम करते हैं, वहाँ की जनता जानती है कि हम Sanatana Dharma के हिस्से हैं और उसका सम्मान करते हैं।
तो क्या आप ये चाहेंगे कि पार्ट गठबंधन के एक वरिष्ठ नेता होने के नाते आप ये चाहेंगे कि इस तरीके के बयान देने से बचा जाए, क्योंकि इससे तो bjp को एजेंडा ही मिल रहा है, bjp को मौका मिल रहा है?
ऐसे कंट्रोवर्शियल बयान देने से हमें भी परहेज करना चाहिए और जन bjp के जो घटक दल हैं उनको भी यूनिफॉर्म सिविल कोड और जातिगत जनगणना पर अपनी राय bjp के साथ मिलानी चाहिए।
यानी साफ तौर पर अगर सनातन को लेकर के जो indiaalliance के जो गठबंधन के दल हैं वो बयान दे रहे हैं, तो कई ऐसे मुद्दे भी हैं जो bjp के जो घटक दल हैं वो भी bjp से इतर राय रखते हैं, तो उस पर भी उनको अपना रुख स्पष्ट करना चाहिए। और रही बात Sanatana Dharma के अपमान के मुद्दे की, तो kc tyagi साहब साफ तौर पर कह रहे हैं कि ऐसा बयान किसी को भी नहीं देना चाहिए और JDU समेत जो तमाम जो है दल हैं वो उसका विरोध करते हैं। सहयोगी कैमरा पर्सन मनीष उनियाल के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, Delhi.